नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 19 अगस्त 2022। देख लेते हैं Indian Express के editorial Idea page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आप सभी को हैप्पी जन्माष्टमी। और देख लेते हैं और लॉर्ड कृष्णा के द्वारा दी हुई जो टीचिंग्स हैं उनको आप अच्छे से अंडरस्टैंड करो और एक काम कर लो, भगवत गीता की relevance ethic ethics paper GS 4 के हिसाब से एक बार देख लो, वो वैल्यूज़ जो भी हैं, ठीक है। चलिए देख लेते हैं हमारे लिए इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स। देखो आज हमारे पास में जो इश्यूज़ हैं, पहला तो हम देखेंगे India Gulf relations के बारे में, जिसमें अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का क्या कंट्रीब्यूशन है वो जानेंगे। दूसरा हम जानेंगे कि जो वुमेन का लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन है वो कैसे हम बढ़ा सकते हैं और क्या उसके ट्रेंड्स अभी देखने को मिल रहे हैं। तीसरा हम देखेंगे कि जब से आर्टिकल 370 को एब्रोगेट किया गया है, ठीक है, जम्मू कश्मीर के बाइफर्केशन के बाद में अगर अभी की परिस्थिति देखी जाए तो वल्नरेबिलिटीज़ बड़ी हैं, क्योंकि मिलिटेंसी अभी कंट्रोल में नहीं है या फिर मिलिटेंसी बढ़ती चली जा रही है। और लास्ट में देखेंगे कि ये जो चाइना के वेसल की विज़िट हुई है, इससे India को क्या सोचना चाहिए, क्या करना चाहिए, थोड़ा सा वो और देख लेंगे, उस पॉइंट पे नज़र डालेंगे। तो ये चार इश्यूज है, देखते हैं इनको। फर्स्ट आर्टिकल है strides in the Gulf. Article को लिखा है तारिक मंसूर जी के द्वारा लिखा हुआ ये आर्टिकल है। इनका ये कहना है कि जुलाई 10 की बात है, तब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने अपनी तरफ से गवर्नमेंट ऑफ India से रिक्वेस्ट मांगी कि भाई आप बताओ कि हम सऊदी प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान को हम हमारी तरफ से डॉक्टर ऑफ लेटर्स ये डिग्री देना चाहते हैं, ऑनरेरी डॉक्टर्स ऑफ लेटर्स। तो इस चीज़ को लेकर के मुद्दा ये आ जाता है कि रिलेशनशिप कहाँ चल रही है आज India एंड सऊदी अरब की। सबसे पहले हम एक बार Gulf Countries का मैप देखेंगे। ये आपके सामने स्क्रीन है, ये है Persian Gulf. Okay, Persian Gulf के साउथ की तरफ या वेस्ट की तरफ जो कंट्रीज़ हैं उनके नाम हम देखें तो इराक है इधर, इधर कुवैत आ गया, ये सऊदी अरब है, ये यूएई, बहरीन, ये छोटा सा आइलैंड कंट्री है बहरीन, ये कतर आ गया और ये ओमान आ गया। इनको मिला करके और बोला जाता है अरब स्टेट्स और Gulf Countries. और इसके अलावा ईरान भी ऐड हो जाता है, ठीक है, क्योंकि अल्टीमेटली पर्शियन गल्फ से जो बॉर्डर शेयर कर रहे हैं, अपनी कोस्टल लाइन शेयर कर रहे हैं, वो कंट्रीज़ यहाँ पे इंक्लूड हो जाएंगे। ओके, अब चलते हैं मेन कंटेंट की तरफ। अब हम बात करें Gulf Countries और India की रिलेशनशिप की, तो पिछले 8 सालों में जो रिलेशनशिप जो पीक पे पहुंची है उतना पहले कभी नहीं पहुंची थी, ठीक है। पहले हम केवल इश्यूज़ को बायलैटरल पॉइंट ऑफ व्यू से, ट्रेड पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा देखते थे। अब सिक्योरिटी इश्यूज़ को भी हम देखने लग गए हैं और भी बहुत सारे मुद्दे हैं जिन पे आज India की कन्वर्जेंस आ रही है Gulf Countries के साथ में।
अभी एक तो आपने देखा होगा कि जिस तरीके से current prime minister Narendra Modi ji जो हैं उनका जो एक रिलेशनशिप है उधर जो पॉलिट उधर के जो लीडर्स हैं उनके साथ में पर्सनल रिलेशनशिप, वो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एनर्जी बूस्टर का काम कर रहा है। जैसे कि आप देखो यूएई में अभी आप रिसेंटली देखो यूएई की विजिट पे जाते हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी, किस लिए? क्योंकि यूएई के फॉर्मर प्रेसिडेंट का डिमाइस हो गया था शेख खलीफा बिन जायद अल नहयान का, ठीक है, तो उनके उस चीज़ को कॉन्डोलेंस पे करने के लिए गए थे अपने हिसाब से। इसके अलावा देखा जाए तो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की तरफ से जो कंट्रीब्यूशन है इस रिलेशनशिप में वो बहुत इंपॉर्टेंट है। 2020 में हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी जब अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में जब अपना स्पीच डिलीवर कर रहे थे तो बोले पिछले 100 सालों में एएमयू ने बहुत सारे कंट्रीज़ के साथ में India की रिलेशनशिप को इम्प्रूव किया है, जिसमें Arabic, Urdu and Persian language में रिसर्च को ले लो, इस्लामिक लिटरेचर की बात कर लो, या फिर हम बात करें इस्लामिक वर्ल्ड के कंट्रीज़ हैं उनके साथ में India की एंगेजमेंट की बात करो, और बहुत इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन रहा है। India की रिलेशनशिप गल्फ रीजन में अभी आपको पता है बहुत हद तक राइज हुई है। तो इस तरीके से राइटर जो हैं वो पांच इंपॉर्टेंट ट्रेंड्स निकालना चाह रहे हैं करंट जो गवर्नमेंट है उसकी जो एक रिलेशनशिप की बात हम करें Gulf Countries के साथ में। तो पहला तो ये कि एक पर्सनल इम्प्रिंट देखने को मिलता है जहां पर एक इंडिविजुअल लीडर दूसरे इंडिविजुअल काउंटर पार्ट से अपनी रिलेशनशिप बहुत स्ट्रांग बना करके रखता है। इसी के चलते आप देखो कि पिछले आठ सालों में बारह के लगभग विजिट्स हो चुकी हैं ऑलरेडी हमारे यहाँ से प्राइम मिनिस्टर्स प्राइम मिनिस्टर की अगर बात करें तो। दूसरा पॉइंट ये है कि India के कैनवास का जो एंगेजमेंट का जो कैनवास है, मतलब जिस तरीके से हम Gulf Countries के साथ पहले केवल ट्रेड इकोनॉमिक्स में ही ज़्यादा विश्वास करते थे, अब हम स्पेस टेक्नोलॉजी में, defence, counter terrorism, cyber security, इनमें भी एंगेज करते हैं। तीसरा पॉइंट ये है कि जो रिलेशनशिप है उसमें हम देखें तो इसराइल के साथ में भी हम उसी तरीके से रिलेशनशिप मेंटेन कर रहे हैं जिस तरीके से अरब कंट्रीज़ के साथ कर रहे हैं। इसका मतलब क्या हो गया कि इसराइल अरब राइवलरी के चलते जो रिलेशनशिप में ब्रेक लग रहे थे वो अब हमने हमारी बेड़ियाँ छोड़ रखी हैं, ठीक है। India की तरफ से पहले प्राइम मिनिस्टर बने नरेंद्र मोदी जी जब वो इसराइल की विजिट पे भी गए और उसी टाइम पर पैलेस्टीन की विजिट पे भी जाते हैं, और पैलेस्टीन की विजिट पे जब गए तो उनको वहाँ पर हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड है वो भी दिया जाता है, ठीक है। तो कुल मिलाकर के, और पैलेस्टीन इस चीज़ को एक्नॉलेज भी करता है कि पैलेस्टीनियंस की एक कॉज को अगर फुलफिल करवाने का मादा कोई आउट Gulf Countries के बाहर किसी के पास में है तो वो है India, जहाँ पर लार्जेस्ट माइनॉरिटी के तौर पे मुस्लिम्स रहते हैं, ठीक है। अब आ जाओ फोर्थ पॉइंट की। देखो कि जिस तरीके से यूएसए ने इस रीजन में अपने आप को विड्रॉ किया है तो वहीं पर India की रेलेवेंस बहुत बढ़ गई। आज यूएस ने खुद ने आपको पता आई टू you to करके ग्रुप स्टैब्लिश किया है, और यूएस खुद चाहकर India की एंगेजमेंट बढ़ाना चाहता है। बस ये अफगानिस्तान वाला मुद्दा थोड़ा सा अगर देखें, ये गल्फ कंट्री से नहीं है वैसे, ये साउथ एशिया से रिलेटेड मुद्दा हो गया, पर कुल मिलाकर के अगर देखा जाए तो क्योंकि अफगानिस्तान वाले में दोहा अकॉर्ड जो साइन हुआ था उसमें सीधा India को इतना एंगेज नहीं किया गया था। उस टाइम पे India बहुत ज़्यादा साइड लाइन पे दिख रहा था, वो एक मुद्दा बहुत टाइम पे ज़बरदस्त डोनाल्ड ट्रंप की टाइप की बात कर रहे हैं। बट जो बाइडन जब से आए तब से India की एंगेजमेंट फिर से अच्छी होने लग गई है। ओके, दूसरा रीजनल पीस सिक्योरिटी को प्रमोट करने के लिए ये जो कंट्रीज़ है Gulf Countries, ये भी India के साथ में एंगेज करना चाहते हैं। इसके अलावा अगर देखें तो India अब जो है वो Gulf Countries में एक मैरीटाइम नेबरहुड के तौर पे भी इन कंट्रीज़ को देखता है, क्योंकि इस रीजन में जो रिलेशनशिप है इसको दो तरीकों से हम समझ सकते हैं, एक तो वाया सी, एक वाया लैंड। वाया लैंड की तो देखो कनेक्टिविटी है ही नो डाउट, है ना, पर वही चीज़ है बीच में पाकिस्तान आ जाता है तो फिर गड़बड़ हो जाती है। तो सी के थ्रू कनेक्टिविटी अच्छी खासी है, ठीक है, अरेबियन सी हो गया, ठीक है, और इसके अलावा पर्शियन गल्फ हो गया, ठीक है, और इसके अलावा जो मेन जो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज है जो कि पर्शियन गल्फ और अरेबियन सी या फिर गल्फ ऑफ ओमान को ज्वाइन करता है, वो आ गया। इसके अलावा शेयर्ड वैल्यूज़ की बात कर लो और ज्योग्राफिकल प्रॉक्सिमिटी, इन चीज़ों में, और हम भी तो कहीं ना कहीं इस चीज़ के लिए लेकर के क्रूड ऑयल की जो हमारी सिक्योरिटी है, या हम ये कहें कि हमारी एनर्जी सिक्योरिटी, वो भी बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है। तो इस तरीके से ओवरऑल देखा जाए तो एंगेजमेंट हर तरीके से देखी जा सकती है। तो पांच पॉइंट्स हमने यहाँ पर हाईलाइट होते हुए देखे। अब राइटर बोल रहे हैं कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। आज एएमयू से पास आउट जो भी लोग हैं वो सऊदी अरब, यूएई में जाकर के बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे हैं। India की सॉफ्ट पावर जो है वो बहुत ज़्यादा है Gulf Countries में। पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट बहुत ज़्यादा राइज हुआ है। इवन राइटर बोल रहे हैं, बोले कि मैं जब वहाँ पे विजिट पे गया तो एक अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से इन्फ्लुएंस इंडिविजुअल लेडी से मेरी बात हुई, ठीक है, एलुमिनाई से, तो उसने ये कहा कि मैं तो मेरी बेटी का नाम ही आ, आ, मेरे, इसने बोला मतलब अपनी बेटी, अपने बच्चे का नाम मैं अलीगढ़ रखूँगी, ऐसे करके बात कही। तो कुल मिला करके आप देख सकते हो कितना ज़्यादा एक एंगेजमेंट है। 1975 में जब यूएई के प्रेसिडेंट जो थे शेख जायद बिन सुल्तान अल नायान, जो कि रिसेंटली जिनका डिमाइस हुआ है, जिसके जिनके चलते फिर हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी वहाँ पे जाकर के कॉन्डोलेंस पे करके आए हैं। कुल मिलाकर के बात यह है कि ये भी India के विजिट में आता है और इनको भी इन्होंने अपनी तरफ से एक शुरुआत की थी एएमयू में अपनी एंगेजमेंट दिखाने की। तब से लेकर बोला एएमयू बहुत एक्टिव पार्टिसिपेशन दे रहा है अगर हम Gulf Countries के साथ में रिलेशनशिप की बात करें। इसके अलावा एएमयू ने जो डॉक्टर ऑफ लेटर्स की डिग्री है ये सऊदी अरब के किंग को भी दी हुई है, इसके अलावा आप देख सकते हो यूएई के पेट्रोलियम मिनिस्टर को भी दी हुई है। इसके अलावा ईरान के शाह को भी ये डिग्री दी हुई है, इजिप्ट के प्रेसिडेंट को, ये सारे अरब कंट्रीज़ हैं। इसके अलावा जो और दूसरे कंट्रीज़ हैं जहाँ पर मुस्लिम डोमिनेटेड कम्युनिटी है वो है Malaysia, Maldives, Afghanistan, Mauritius, Nigeria में भी अच्छी खासी पॉपुलेशन है, मोरक्को, सूडान। बोले यहाँ से भी बहुत से लीडर्स हैं वो आते हैं एएमयू में पढ़ के जाते हैं। तो कुल मिलाकर के एजुकेशन को इंटरनेशनलाइज करना, हम विश्वगुरु बनने की बात करते हैं नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के अंडर में, तो बोलो उसमें अपना एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्रीब्यूशन है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी का। अगर हम बात करें तो मतलब जो मुस्लिम डोमिनेटेड कंट्रीज़ हैं उनकी अगर पर्टिकुलरली बात भी की जाए तो ठीक है। तो अभी 2020 में जब अखिल भारतीय शिक्षण संगठन कंक्लूड हुआ तो उसमें यही था कि हमें एजुकेशन को ज़्यादा से ज़्यादा प्रमोट करना है जिससे कि लोग बाहर से India में पढ़ने के लिए आए, और एएमयू ये रोल बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से सही तरीके से परफॉर्म भी कर रहा है। इसीलिए एएमयू को टैग भी मिला हुआ है इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इम्पोर्टेंस का। इसके बेसिस पे क्या है कि जहाँ पर एजुकेशन की बात है तो Gulf Countries से या फिर जहाँ पर भी रिसर्च की बात है उर्दू, अरेबिक, पर्शियन या हिंदी किसी भी लैंग्वेज में, तो लोग आकर के एएमयू को प्रेफर करते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से एजुकेशन को इंटरनेशनलाइज करना न्यू एजुकेशन पॉलिसी के अकॉर्डिंग इसको भी फुलफिल करती है एएमयू। तो कुल मिलाकर के जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं उनके एफर्ट्स हैं कि Gulf Countries या अरब कंट्रीज़ के साथ में हम कैसे अपनी एंगेजमेंट बढ़ाएं, तो उसमें एजुकेशन का जो सॉफ्ट पावर है जिसमें एएमयू का रोल है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से Gulf Countries के साथ में रिलेशनशिप जो है ना India की, उसको आपको एक्सप्लोर करना है यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि इसमें तो मोर और लेस कन्फाइनमेंट हुआ है। आज के ट्रेंड क्या है वो हमने समझे, प्रीवियसली एंगेजमेंट क्या थी प्लीज़ उसके बारे में एक बार पढ़ ही लेना, जिससे आपको पूरी पिक्चर अच्छे से क्लियर हो जाएगी। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है I day speech to women's work. Article को लिखा है बीना अग्रवाल जी ने। देखो, हम ये बार बार सुनते हैं कि हमारे यहाँ पर वर्कफोर्स में वुमेन पार्टिसिपेशन बहुत कम है। इसके पीछे बोले एक तो माँ की तरह अपने बच्चों को पालना और घर को ध्यान में रखना, इसकी वजह, और दूसरा एक जेंडर गैप देखने को मिलता है वेजेस में कि भाई उनको कम पैसा मिलता है और फीमेल्स को मेल्स को ज़्यादा मिलता है। इसके अलावा लाइफ टाइम अर्निंग की बात कर लो या फिर करियर की चॉइस की बात कर लो या फिर एक वुमेन का एम्प्लॉयमेंट में पार्टिसिपेशन और उससे फिर अपग्रेड होकर के टॉप लेवल तक पहुंचना। तो बोले इन चीज़ों को लेकर के हम बार बार यही कहते हैं कि उन पे बहुत सारी कहते हैं ना ग्लास सीलिंग लगी हुई है जो कि दिखती तो नहीं है पर उनको ऊपर उठने से रोकती है। तो कुल मिलाकर के ये कहा जाता है कि domestic responsibility and child care responsibility या बर्डन जिसको बोल दिया जाता है, बोले उसकी वजह से वुमेन को ज़्यादा मौका नहीं मिल पाता है काम करने का।
पर राइटर जो है वो बोल रही हैं, बोले कि परिस्थितियाँ बदल रही हैं, एक बार हमें उसको समझना होगा। सबसे पहली चीज़ तो डेमोग्राफिक शिफ्ट में आप ध्यान दो कि पिछले एक दशक में ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम जो दिख रही है वो डिमांड साइड से दिख रही है। इसका मतलब जॉब की डिमांड जो है फीमेल्स में, वुमेन में, वो अभी भी अप टू द मार्क नहीं है जितना की ज़रूरत है। दूसरी चीज़ क्या है कि डिमांड साइड में भी कमी की वजह है कि एक तो घर से थोड़ी दूर जा कर के नौकरी करनी पड़ती है, दूसरी चीज़ सेफ ट्रांसपोर्टेशन, या अगर दूर जाए भी तो रिस्क बहुत ज़्यादा है, तीसरा securing space, secure living space, आसपास में अगर कोई कहीं पे रहे, काम भी करना चाहे तो उनको रिस्क ना रहे, और हरासमेंट फ्री वर्क प्लेस, कि वर्क प्लेस पर भी कोई उनका सेक्सुअल हरासमेंट ना करे, उनको पर-, परेशान ना करे। अगर ये सिचुएशन को हम हैंडल करते हैं तो वुमेन का ऑटोमेटिकली लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन राइज होता ही दिखेगा। इसके आगे हम देखें कि अगर हम ग्लोबल पैटर्न को अंडरस्टैंड करें तो टोटल फर्टिलिटी रेट, जो कि आप ये कह सकते हो कि एक औरत अपनी पूरी ज़िंदगी में कितने बच्चों को पैदा कर रही है एवरेज, ठीक है, तो ग्लोबल टोटल फर्टिलिटी रेट लगातार डाउन होती चली जा रही है। इवन रिप्लेसमेंट लेवल जिसको हम बोलते हैं 2.1, कि एक औरत एवरेज सारी औरतों को मिलाकर के एवरेज 2.1 TFR होती है। इसका मतलब माता-पिता की जगह लेने के लिए बच्चे रेडी हैं, दो बच्चे हो जाएंगे एवरेज, ठीक है। तो ये OECD कंट्रीज़ के द्वारा स्टैंडर्ड फिक्स किया हुआ है कि यहाँ पे 2.1 अगर फर्टिलिटी रेट है तो पॉपुलेशन स्टेबल रहेगी, ठीक है। तो ऐसे में सच्चाई तो यह है कि हाई इनकम या फिर कुछ ऐसे मिडिल इनकम कंट्रीज़ भी हैं जहाँ पर टोटल फर्टिलिटी रेट 2.1 से डाउन हो चुकी है। अगर India की बात करें तो 2019-20 का जो national family health survey release हुआ है उसमें TFR जो है वो ऑलरेडी 2.1% तक, 2.1 तक पहुंच चुकी है, छोड़ करके केवल 5 स्टेट्स को, बिहार, झारखंड, मणिपुर, मेघालय और यूपी। इनमें थोड़ा सा TFR अभी भी 2.1 से ज़्यादा है। बाकी सारे कंट्री में बचे हुए स्टेट्स यूटीज़ में 2.1 से कम TFR आ चुका है। इसका मतलब चाइल्डलेसनेस ग्रो हो रही है, बच्चे कम पैदा करने का एक ट्रेंड बहुत हद तक है। जैसे कि हम यूके की बात करें तो वहाँ पर 50% वुमेन ऐसी हैं जिनकी उम्र 30 साल से ज़्यादा हो रही है और उनके अभी तक एक भी बच्चा नहीं है, ठीक है। इसी तरीके से यूएसए की बात करें तो वहाँ पर भी चाइल्डलेसनेस, ठीक है, बच्चे ना पैदा करने का जो ट्रेंड है ये लगातार बढ़ता चला जा रहा है। India की बात करें तो हमारे यहाँ पर चाइल्डलेसनेस नाइनटीन फोर्टीज़ में 2.4% वुमेन में हुआ करता था जिनकी उम्र 30 या 30 से ज़्यादा है, ठीक है। उनमें से केवल 2.4 वुमेन ही ऐसी हुआ करती थी जिनमें चाइल्डलेसनेस थी। अब देखा जाए तो नाइनटीन सेवेंटीज़ में 5% हो गई थी और अभी और ज़्यादा बढ़ चुकी है। तो कुल मिलाकर के हम ये कहें कि विमेन पे चाइल्ड को प्रोटेक्ट करना, चाइल्ड को ग्रो करना उसका बर्डन है, तो वो लोग बहुत हद तक रिड्यूस हो रहा है। ये डेमोग्राफिक ट्रेंड से हम अच्छे से समझ सकते हैं। फिर बात आती है कि वुमेन जो है वो पहले तो ज़्यादा बच्चों को केयर करती थी इसलिए टाइम नहीं मिलता। अब ये आर्ग्यूमेंट आता है कि अब जो है वो क्वालिटी टाइम देना चाहती हैं अपने बच्चों को, इसलिए मिडिल क्लास की वुमेन ज़्यादा घरों पर रहती हैं और अपने बच्चों को एक्स्ट्रा करिकुलम एक्टिविटीज़ करवाती हैं, जिससे कि वो एजुकेशन के अलावा और एक्टिविटीज़ में भी अपना, आई मीन लिटरेसी के अलावा और एजुकेशन और भी एस्पेक्ट्स में अपने आप को ग्रो करा सके। तो एक ये पॉइंट अभी भी हाईलाइटेड रहता है। फिर आ जाओ कि चाइल्ड केयर को रिप्लेस कर दिया है अब एल्डर केयर में, क्योंकि अब बच्चे कम पैदा हो रहे हैं तो बूढ़े ज़्यादा हो गए, तो बूढ़ों को ज़्यादा हमें ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि एजिंग पॉपुलेशन लगातार बढ़ती चली जा रही है। बट राइटर जो हैं वो समझाना चाह रही हैं कि एक बार हमें ट्रेंड को समझना होगा। जैसे कि यूएस में 18% हाउस होल्ड्स ऐसे हैं जो कि मल्टी जनरेशनल हैं। इसका मतलब दादा बेटा पोता तीनों एक साथ रह रहे हैं, या फिर नानी नानी बेटी और जो नातिन होती हैं, ठीक है, नाती जो है वो बैठे हैं साथ में। इस तरीके से आप देखो यूके में केवल 7% ऐसे हाउस होल्ड्स हैं जहाँ पर इंटर ये मल्टी जनरेशनल है, और India में केवल 16% फैमिलीज हैं जो कि जॉइंट फैमिली के तौर पे कंसिडर हुई 2011 की सेंसस के अकॉर्डिंग। तो इसका मतलब ये भी तो क्लियर हो रहा है ना कि चाइल्ड केयर को एल्डर केयर से आप रिप्लेस होते हुए नहीं देख रहे हो प्रॉपरली। इसके आगे फिर राइटर बोल रही हैं कि एविडेंस तो ये सजेस्ट कर रहे हैं कि एल्डर केयर जो है वो चाइल्ड केयर को अगर हम देखें तो उसको रिप्लेस कर रही है, ये बात एकदम एक्यूरेटली हमें नहीं दिखाई देती है। हाँ, अगर हम थोड़ा सा इकोनॉमिकल लेवल की बात करें तब हमें थोड़ा सा एक डिस्क्रिमिनेशन डिफरेंस देखने को मिलेगा कि जो गरीब परिवारों की महिलाएं हैं उन पर बर्डन ज़्यादा है बजाय कि मिडिल क्लास की महिलाओं के, ठीक है, क्योंकि जो गरीब परिवारों में रहते हैं वो लोग सब साथ में रहते हैं और उनको बहुत सारे काम करने होते हैं। अगर मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करती है तो आप देखो घर पे पानी की व्यवस्था भी है, टॉयलेट के लिए बाहर नहीं जाना पड़ता, कुकिंग के लिए लकड़ी इकट्ठी करके नहीं लानी पड़ती, जो एक्स्ट्रा काम जो हुआ करते हैं वो काम रिड्यूस हो जाते हैं। तो बचा हुआ अब इसमें टाइम स्पेयर ही हो रहा है, टाइम स्पेयर होगा तो डेफिनेटली एक productive participation automatically labour force में आ जाएगा। तो यही चीज़ है कि अभी जो ट्रेंड है वो बड़ा सेंसिटिव है और बहुत ही फेवर वाला है। बस फ़र्क इतना सा है कि हम इन चीज़ों को अंडरस्टैंड कर लेना कि डेमोग्राफी कहीं ना कहीं चेंज हो रही है, लोगों के काम करने के तरीके चेंज हो रहे हैं, महिलाओं का जो घर पे जो लोड था वो रिड्यूस हो रहा है, तो अब पार्टिसिपेशन बढ़ेगा ही। और ये चीज़ 2019 की एक रिपोर्ट भी है, जॉन बेंगर्ट के द्वारा एक रिलीज़ की हुई पॉपुलेशन स्टडीज़ के नाम से, बोला 58, ठीक है, मिडिल और लो इनकम कंट्रीज़ में ये देखा गया है कि फर्टिलिटी रेट जो है वो लगातार गिर रही है, इसकी वजह से विमेन एम्प्लॉयमेंट परसेंटेज भी राइज हुआ है। अब देखो बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर की रिक्वायरमेंट की बात करें, जैसे घरों की बात करें तो आज पानी भी घर पे है, वो मैंने बता दिया आपको, कुकिंग की भी इतना लोड नहीं है, तो उससे भी तो टाइम बचता ही है, ठीक है। इसके अलावा ज़रूरत है कि अभी भी सोसाइटी में जो ट्रेंड चल रहे हैं वो हमें ठीक करने होंगे, सोशल नॉर्म्स को हमें चेंज करना होगा, इससे और लेबर, लेबर फोर्स में वुमेन पार्टिसिपेशन बढ़ेगा। कैसे? एक तो equal sharing of burden in society, जो कि मैन एंड वुमेन दोनों इक्वली शेयर करें। दूसरी चीज़, जो डेमोग्राफी चेंज हो रही है, जिसमें हम पर्टिकुलरली बात कर रहे हैं, जो फर्टिलिटी रिड्यूस हुई है, बच्चे पैदा करने की जो रेट है वो रिड्यूस हुई है। तीसरी चीज़ आ जाती है कि बेसिक टेक्नोलॉजी की रिक्वायरमेंट है, तो बेसिक टेक्नोलॉजी जितनी ज़्यादा हम डेवलप करते हैं, जितना ज़्यादा पेनिट्रेशन होता है, उतना ही मैनुअल लेबर ऑटोमेटिकली डाउन हो जाता है। ठीक है, आज के टाइम पे अगर हम देखें तो वुमेन एम्प्लॉयमेंट के बीच में जो हर्डल एक चाइल्ड केयर की आती है वो इतना लोड नहीं बन रहा है। ठीक है, इसके आगे अगर देखा जाए तो फिर आती है बात कि वुमेन को कैसे एम्प्लॉयबल बनाएं, तो वो आ जाता है कि उनको प्रॉपर ट्रेनिंग दे दी जाए, उनको स्किल सेट ज़्यादा से ज़्यादा दे दिया जाए। अब उनके पास में ट्रेनिंग होगी तो वो ऑटोमेटिकली जॉब्स की डिमांड करेंगी, तो जॉब्स, जॉब्स भी फिर टाइम के साथ में क्रिएट होती दिखेंगी, चाहे पब्लिक सेक्टर हो चाहे प्राइवेट सेक्टर हो। जॉब क्रिएट करने के लिए हमें एम्प्लॉयबल भी बनाना पड़ेगा, नहीं तो फिर इंडस्ट्री और एकेडमी के बीच में गैप रह जाएगा, तो वो भी प्रॉब्लम क्रिएट करता है। लोगों के बीच में अवेयरनेस होनी चाहिए, इवन एम्प्लॉयर को भी अवेयरनेस, अवेयर होना ज़रूरी है कि भाई आप वुमेन को हायर कर रहे हो तो वेजेस आप इक्वल पेमेंट पे दो। दूसरी चीज़, वर्क कल्चर एकदम अच्छे से मेंटेन किया जाए, ट्रांसपोर्टेशन फैसिलिटी का प्रॉपर फैसिलिटी, आजकल तो चलो ये कैब वैब की फैसिलिटी इतनी अच्छी हो गई, इतनी प्रॉब्लम नहीं आती है, पर फिर भी आज अगर परिस्थिति देखें तो वो पहले से तो अच्छी है, पर एकदम बेस्ट नहीं कह सकते। अभी भी वर्क प्लेसेस पे सेक्सुअल हैरेसमेंट का सामना करना पड़ता है, जीरो टॉलरेंस होनी चाहिए इस तरीके के इंसिडेंट्स के लिए, है ना। तो ओवरऑल डेमोग्राफिक चेंज और जो शिफ्ट आ रहा है अभी पूरा ट्रेंड हमने जो अंडरस्टैंड किया पूरा, वो लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन को राइज करने के फेवर की ही बात कर रहा है। तो हमें क्या करना है, कंड्यूसिव एनवायरनमेंट का और बेनिफिट उठाना है, ज़्यादा से ज़्यादा वुमेन को वर्क की तरफ पुश करना है या उनको अट्रैक्ट करना है। और बेसिकली देखा जाए तो एजुकेटेड जो भी लड़कियां हैं वो डेफिनेटली इस चीज़ के लिए परस्यू भी कर रही हैं कि हम कैसे भी करके हम इंडिपेंडेंट हो, मतलब इकोनॉमिकली पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है, तो यही है बोला इंडिपेंडेंस डे के स्पीच में ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट था कि कैसे हम हमारे वुमेन को एक कहता है ना कि एक स्ट्रेंथ दे सकें, क्योंकि हमारी टोटल पॉपुलेशन का 50% अगर घर पे बैठा रहेगा तो कैसे हम इकोनॉमिकल पावर बन पाएंगे। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से आर्टिकल हमारे लिए इंपॉर्टेंट था। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल है drawing lines in high seas. देखो आर्टिकल को लिखा अभिजीत सिंह जी ने। मुद्दा आपको पता ही है कि श्रीलंका ने युआन वेंग 5 जो चाइनीज सर्विलियंस शिप था उसको पहले मना कर दिया था कि भाई ये बाद में आना, पर फिर बाद में अब अलाउ कर दिया गया है। India ने अपनी तरफ से सिक्योरिटी कंसर्न्स रेज किए, बट वही चीज़ है कि अब हमें समझना होगा कि श्रीलंका ने अलाउ क्यों किया होगा। देखो पहला पॉइंट तो ये आता है कि ये जो युआन वेंग चाइनीज शिप है ये बोला एक वॉरशिप के तौर पे क्लासिफाइड नहीं है, तो इसलिए श्रीलंका ने अपने वाटर्स में इसको अलाउ कर दिया, अपने हम्बनटोटा पोर्ट में अलाउ कर दिया, जो कि 1987 का India श्रीलंका अकॉर्ड का वायलेशन नहीं माना जाएगा। कैसे कि वॉरशिप तो है नहीं और आराम से ये एंटर हो सकता है। आ जाओ जी दूसरे पॉइंट पे। एक तो ये आर्ग्यूमेंट दिया जाता है, दूसरा ये कि चाइना ने जिस तरीके से पैसा लगा रखा है, चाइना ने जिस तरीके से अपना प्रेशर बनाने की पूरी कोशिश की है, जिसमें यही पॉइंट निकल के आता है कि भाई 99 ईयर्स की लीज पे है। दूसरा, श्रीलंका आज इकोनॉमिकली बहुत ज़्यादा क्राइसिस में है, तो उस क्राइसिस से निकालने के लिए आईएमएफ के बाद में दूसरे नंबर पे चाइना का ही नाम आता है, श्रीलंका के सपोर्ट की बात करें तो वो प्रेशर भी था। तीसरी चीज़, श्रीलंका ने ये कह दिया कि भाई आप जो अटैम्प्ट कर रहे हो, हमारे ऊपर दबाव बना रहे हो कि मत लेकर के आओ, ये बोले सेंसलेस है, हम यहाँ पर रिपेयर करने के लिए, और रिपेयर तो क्या मतलब रिप्लेनिशमेंट, कि हाँ हमारा जो फ्यूल है उसको रिफ्यूल करने के लिए, या फिर जो भी पानी वानी की जो मेंटेनेंस रखनी है, मेंटेनेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से हम आ रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। अब देखो, हमने तो हमारी तरफ से डिसीजन बार बार अब प्रेशराइज किया, आई मीन हमारी तरफ से हमने हमारी सिक्योरिटी कंसर्न्स को रेज किया कि भाई इस तरीके से चाइनीज़ रिसर्च शिप को आप कैसे अलाउ कर सकते हो, जो कि साढ़े सात सौ किलोमीटर तक की रेंज में आराम से ट्रेस कर सकता है, जिसमें हमारे इंपॉर्टेंट पोर्ट्स भी आ जाते हैं, जैसे आंध्रा का, केरला का या फिर तमिलनाडु का। तो कुल मिला करके आज आप देखो कि हमने पहले भी आर्टिकल डिस्कस किया था, उसमें सीधा यही कहा था कि चाइना अपने आप को मैरीटाइम ग्रेट पावर बनाना चाहता था और वो बन चुका, उसमें कोई डाउट नहीं है। इसके अलावा हम बात करें इंटरनेशनल क्लॉज की, जिनके बेसिस पे कोई भी शिप है वो हाई सीज़ में या किसी के भी टेरिटोरियल वाटर्स में मूव करेगा तो क्या-क्या उनके लिए गाइडलाइंस है, उनको हम बोलते हैं UN clause, United Nation Convention laws on seas. इनके बारे में एक बार थोड़ा डिटेल में देख लेना। तो इसमें क्या है कि चाइना का ये जो सी, ये जो वेसल है, इसको वॉरशिप तो क्लियर किया हुआ नहीं है, तो ऐसे में बोला किसी भी फॉरेन पोर्ट में आने में इनको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। और दूसरी चीज़, पीस का टाइम है और सर्विलियंस की बात आए तो सर्विलियंस तो आज तो दोस्त और दुश्मन दोनों सर्विलियंस करते हैं एक दूसरे का, ठीक है। चाइना का पोजीशन की बात करें तो भाई हम्बनटोटा पोर्ट तो निन्यानवे साल की लीज पे ले रखा है, तो अब कहाँ पर आप इतनी ताकत लगाओगे। पर एक चीज़ क्लियर है यहाँ से कि चाइना जो है वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा है अब कि हम्बनटोटा पोर्ट को एक तरह स्ट्रेटेजिकली बहुत ज़्यादा यूटिलाइज करे। हाँ, वो बात ठीक है कि इंडियन ओशन में अभी तक भी चाइना ने अपनी मिलिट्री एक्टिविटीज़ नहीं की है, पर फिर भी चाइना अपनी पकड़ बिल्कुल भी वीक नहीं बनने देना चाहता, ठीक है। इसके अलावा देखा जाए तो इलेक्ट्रॉनिक स्नूपिंग, that means आप जासूसी करवाते हो, ठीक है, और एयरक्राफ्ट से, सैटेलाइट से या फिर शिप से, बोले ये बहुत कॉमन हो चुकी है ये चीज़, इसके लिए हमें हमारी कैपेबिलिटीज़ को ही अपग्रेड करना होगा, ठीक है। जैसे आज हम वियतनाम के साथ में एंगेज करें, फिलीपींस के साथ में एंगेज करें, तो साउथ चाइना सी वाले एरिया में हमारी हमारे लिए भी बहुत कुछ अवेलेबल है। काउंटर मतलब चाइना को काउंटर करने के लिए हमें वहाँ पर हमारी स्ट्रेटजीज तैयार करनी होगी, क्योंकि चाइना ने तो अपनी तरफ से इन लोगों आसपास के देशों को कर्जे के नीचे दबा दबा करके प्रेशराइज कर लिया। और दूसरी चीज़, India पे ये भी ब्लेम लगाया जाता है कि India जो है वो बहुत ज़्यादा बिग ब्रदर का रोल प्ले किया करता रहा है, तो इस वजह से बोला हमारे इंटरनल इश्यूज़ में भी India ने हमेशा आ, कुछ ना कुछ अड़ंगे लगाए हैं, तो बोले इस चक्कर से हम थोड़ा दूर जाएंगे। इस तरीके से India के जवाब के तौर पे चाइना को इंट्रोड्यूस किया इन छोटे कंट्रीज़ ने, ठीक है। दूसरा, ट्रांसपेरेंसी, सर्विलियंस, ये सारी चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंटली कंसिडर हो रही हैं आजकल। कैसे कि चाइना ने ये तो बता दिया ना कि हाँ जी हमारा ये सर्विलियंस शिप है, अब ये ना बता करके भी तो अपना कोई भी शिप ला करके खड़ा कर सकता था, राइट। तो कुल मिलाकर के बात ये आता है कि लेजिटिमेसी के तौर पे इसको कंसिडर करना शुरू कर दिया। इवन ये मैंने बता दिया, चाहे दोस्त हो चाहे दुश्मन हो, वो भी अपनी एक दूसरे की स्पाई। इसके आगे देखा जाए तो इंडियन ओशन स्ट्रेटेजी में चाइना फिजिकली तो डोमिनेट अभी नहीं करना चाहता, पर वही है कि मिलिट्रीली अपनी एंगेजमेंट लगातार रखना चाहता है। इसका मतलब मिलिट्री एक्टिविटी तो डायरेक्टली नहीं की, सॉरी, और सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से अपनी खुद की, कहते हैं ना कि अपनी प्रेजेंस बनाए रखना चाहता है। स्टेक होल्डरशिप पे ज़्यादा विश्वास रख रहा है कि यहाँ पर भी हमारी चलती है। बे ऑफ बंगाल में देखो या फिर अंडमान सी की बात कर लो, यहाँ पर चाइना लगातार अपने वॉरशिप्स को भेज रहा है। मेनली वो है रिसर्च वेसल्स, ठीक है, जिससे कि चाइना को आइडिया रहे कि कहाँ पर कौन सी एक्टिविटी हो रही है। तो India को भी वही अपनी एक्टि-, अपनी कैपेबिलिटीज़ को राइज करना पड़ेगा। तो बीजिंग का गेम प्लान तो सीधा सा यही है कि चाइनीज़ एक्टिविटीज़ जो हैं वो ये कुछ ऐसी हैं कि ग्लोबल के तौर पे चाइना को एक्सेप्ट कर लो, आप इसको रिजेक्ट नहीं कर सकते। जबकि India क्या बोलता है, भाई ना तो यूनिपोलर ना बाईपोलर, हमें मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर चाहिए जिसमें भी India एक अपने आप में इंपॉर्टेंट की प्लेयर हो, राइट। साउथ चाइना सी की बात करें, इंडियन ओशन की बात करें, वेस्टर्न पैसिफिक की रीजन की बात करें, तो इसमें मेनली साउथ चाइना सी जो कि वेस्टर्न पैसिफिक का ही एक्सटेंशन है, उसमें चाइना अपनी मिलिट्रीली एंगेजमेंट लगातार बढ़ा रहा है, वहाँ पर अपने खुद के इन्फ्लुएंस को राइज कर रहा है। इवन ये भी बोलता है कि भाई साउथ चाइना सी तो हमारा खुद का एंशंट लेक है, उस तरीके से अपनी पकड़ बनाना चाहता है उधर तो। बट ये चीज़ एग्जैक्टली आप कॉपी करो India, इंडियन ओशन के लिए, बोले ये इतना एप्लीकेबिलिटी रखता नहीं है। चाइना को श्रीलंका के साथ में जो एंगेजमेंट है उसकी बात करें तो भाई बात ऐसी है कि च-, श्रीलंका में भी एक्सपर्ट्स ऐसे हैं कई जिन्होंने ऑब्जेक्ट किया है, बोले इस तरीके से तो चाइना जो है वो हम्बनटोटा पोर्ट को आने वाले टाइम पर मिलिट्री पर्पसेस के लिए यूज़ भी कर लेगा। आज तो सर्विलियंस शिप है जिसको वॉरशिप के तौर पे आप कैटेगराइज नहीं कर रहे हो, जबकि श्रीलंकन एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि हम्बनटोटा पोर्ट को कॉमर्शियल और मिलिट्री दोनों पर्पसेस के लिए चाइना यूज़ करने वाला है। इसके लिए श्रीलंका को अपनी सॉवरेनिटी अगर बचाए रखनी है, भाई सीधी सी बात है, किसी दूसरे कंट्री का शिप मिलिट्रीली आपके कंट्री में लोकेटेड पोर्ट पर वहाँ पर एक मिलिट्री ऑपरेशंस के लिए दूसरा कंट्री यूज़ करे, इसका मतलब आपकी सॉवरेनिटी तो कॉम्प्रोमाइज़ हुई हुई है। वो चाइना कभी भी श्रीलंका को दो मिनट में मसल सकता है, सीधी सी बात यह है।
इसके अलावा देखा जाए तो बड़े लार्जर जो क्वेश्चन अब आते हैं वो ये कि देखो बात ऐसी है कि जिस तरीके से हमारे आसपास में जो भी एक्टिविटीज़ हो रही है मैरीटाइम में, उनका हमारे ऊपर इम्पैक्ट क्या है, तो हमें हमारी सिक्योरिटी खुद के हिसाब से इंश्योर करनी होगी। दूसरी चीज़, जिन देशों के पास में इंटरनेशनल रूल्स के बेसिस पे प्रिविलेजेस है, या फिर ये कहो कि जिनकी पकड़ अच्छी खासी है, जैसे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में चाइना के पास में परमानेंट सीट है, तो उसका वो अपने हिसाब से यूज़ करता है, कोई भी उसके अगेंस्ट में कोई मुद्दा लाया जाता है तो उसको वहीं पे वीटो कर दिया जाता है चाइना के द्वारा। अब तो रशिया दोस्त बन ही रहा है। तो कुल मिलाकर के हमें हमारे नेशनल इंटरेस्ट को ध्यान में रखते हुए हमारे जो नियर सीज हैं वहाँ पर हमें हमारी पकड़ बनानी होगी और उसके लिए हमारी खुद की कैपेबिलिटीज़ जितनी अच्छी होगी उतना ही ज़्यादा बढ़िया रहेगा। ठीक है, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है अ पीपल अंडर सीज। ये देखो कश्मीर में जो वायलेंस हो रही है उससे रिलेटेड है, उपेंद्र कौल जी के द्वारा लिखा हुआ है। ये खुद कश्मीरी पंडित हैं। इनका ये कहना है कि कश्मीरी पंडित्स और कश्मीरी मुस्लिम्स, ठीक है, ये साथ में रहते आए हैं और आगे रहने में भी कोई समस्या इनको होनी नहीं चाहिए। इनका पॉइंट यहाँ पर ही आ जाता है कि देखो सबसे बड़ी प्रॉब्लम कब शुरू होती है कश्मीरी पंडित्स की, जब तेरहवीं शताब्दी में कन्वर्जन किया जाता है, फोर्सफुल कन्वर्जन किया जाता है। और फिर उसके बाद में आप देखो कि हिंदूज़ और मुस्लिम्स जो थे वो मोर और लेस अपनी खुद की मदर टंग कश्मीरी के साथ में लगातार एक अच्छी खासी ज़िंदगी जी रहे थे। एक थोड़ा सा बीच में गैप आता है जब डोगरा रिजीम 1846 से 1947 तक का जो टाइम था, डोगरा किंग डायनेस्टी का रूल आता है, तो बोलो थोड़ी सी रिलीफ मिली थी कश्मीरी पंडित्स को, बाकी बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ा। पर्टिकुलरली वो टाइम जब मुगल्स ने और अफगान्स ने रूल किया, बोलो उस टाइम पर बहुत ज़्यादा परेशानियों का सामना करना पड़ा था। फिर उसके बाद में जब इंडिपेंडेंस हमें मिली तो उसके बाद में लैंड रिफॉर्म एक्ट इंट्रोड्यूस किया जाता है शेख अब्दुल्ला गवर्नमेंट, जो आज के टाइम पे उमर अब्दुल्ला के पिताजी शेख अब्दु फारूक अब्दुल्ला, फारूक अब्दुल्ला के पिताजी शेख अब्दुल्ला। तो शेख अब्दुल्ला जो थे उस टाइम पर उन्होंने आप देखो कि लैंड रिफॉर्म एक्ट इंट्रोड्यूस करके जो कश्मीरी पंडित थे उनकी ज़मीनों को टेक ओवर करके और आप कहोगे कंसोलिडेट कर दिया ज़मीन को। तो कुल मिलाकर के उनके पास में प्रॉपर्टी थी नहीं, तो फिर कश्मीरी पंडित अपने घर छोड़ करके निकल गए कमाने के लिए। पॉपुलेशन रह गई कितनी वहाँ पर, लगभग सात परसेंट। फिर उसके बाद में आप देखो 1981 से पॉपुलेशन डिक्लाइन होती है और लगभग पाँच परसेंट तक पॉपुलेशन आ जाती है, अगर वैली वाले एरिया की बात करें, कश्मीर वैली की बात करें, ठीक है। फिर 1990 से जो किलिंग शुरू होती है, एक्सोडस जो शुरू होता है कश्मीरी पंडित्स का, उसमें लगभग एक लाख कश्मीरी पंडित जो हैं वो अपने घरों को छोड़ करके और पूरे India में फैल जाते हैं अपनी लाइवलीहुड अर्न करने के लिए, अपनी जान बचाने के लिए। आज की अगर बात करें तो मिलिटेंसी जो है वो फिर से बढ़ती चली जा रही है। इस मिलिटेंसी का शिकार केवल पंडित्स ही नहीं है, बोलो मुस्लिम्स भी लगातार बहुत बुरी परिस्थितियों से गुजर रहे हैं। जो मुस्लिम्स शांति से रहना चाहते हैं, जो मुस्लिम्स पंडित्स के कॉज को अगर थोड़ा सा भी अकोमोडेट करते हैं तो उन्हीं को फिर टारगेट बना दिया जाता है मिलिटेंट्स के द्वारा।
बोले ये चीज़ बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है। 5 अगस्त 2019 को जब जम्मू कश्मीर को रीऑर्गेनाइज करने का जो बिल पारित हुआ था, तब ये था कि हाँ कंडीशन इम्प्रूव होगी, पर अभी तक अच्छे से इम्प्रूवमेंट नहीं आया है। इवन कश्मीरी पंडित्स के अलावा दूसरे जो सेटलर्स हैं उनको भी परेशानी आ रही है। इवन जो हमारे राइटर खुद बोल रहे हैं कि जो हमारे खुद के पड़ोसी मुस्लिम्स हैं उनको भी बहुत प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है, जो कि एक पीसफुल लाइफ जीना चाहते हैं। ठीक है, तो वहाँ पर बोले हिंदूज़ की किलिंग लगातार बढ़ चुकी है, चाहे बिहारी लेबरर्स हो चाहे कश्मीरी पंडित्स हो। तो कुल मिलाकर के ये इशू जो है वो अभी प्रॉपरली हैंडल नहीं हो पा रहा है। इसके अलावा राइटर बोल रहे हैं कि अभी टूरिस्ट सीजन की बात अगर करें, जैसे गर्मियों के टाइम पे लोग घूमने जाते हैं कश्मीर में, क्योंकि सर्दियों में तो बर्फबारी होती है ज़बरदस्त, ठीक है, तो बोले ये थोड़ा सा अच्छा रहा इस टाइम पर मिलिटेंट्स ने थोड़ा सा अपने आप को रोक करके रखा, कारण कि वहाँ के जो लोकल यूथ है उन्हीं को रिक्रूट किया जा रहा है देखा जाए तो ज़्यादातर मिलिटेंसी के लिए। तो बोलो इन्होंने अपनी तरफ से जो सीज़न था अभी टूरिस्ट सीज़न, इसमें तो थोड़ी शांति बनाए रखी, इसका मतलब वो लोकल्स को नुकसान तो नहीं पहुंचाना चाहते, पर फिर भी अपनी तरफ से जो हमने टारगेट किया था आर्टिकल 370 को एब्रोगेट करके कि कश्मीर में स्टेबिलिटी लेकर के आएंगे, बोलो वो अभी तक भी बहुत दूर दूर तक इतना ज़्यादा हम कह सकते हैं ना कि दूर दूर तक पॉसिबल नहीं हो पा रही है। तो गवर्नमेंट को थोड़ा क्लोजर मैनर में काम करने की ज़रूरत है। दूसरी चीज़ कि लोगों ने जब से जम्मू कश्मीर यूटी बनाया तब से ज़मीनें खरीदने की बात बहुत हो रही थी, तो बोलो वो ज़्यादातर खरीदी भी गई है ना, वो केवल जम्मू ही प्रोविंस में खरीदी गई है, ना कि कश्मीर वाली में। तो कुल मिलाकर के बात यह है कि आर्टिकल 370 एब्रोगेट होने के बाद में भी कश्मीरी पंडित्स की सिक्योरिटी थोड़ी सी अंडर थ्रेट है, आई मीन अभी भी रिस्क पे है। और दूसरी चीज़ डेवलपमेंट का जो काम है वो उस पेस के साथ नहीं हो पा रहा है। देखो इस चीज़ में हमें थोड़ा समझना होगा। आ, देखा जाए तो आप खुद एक ब्यूरोक्रेट बनने वाले हो तो आपको बैलेंस मैनर में समझना होगा कि गवर्नमेंट जो कुछ भी करना चाह रही है वो रातों रात नहीं होता है। जैसे कि हमने देखा डेमोक्रेटिक कंट्री है, मिलिटेंसी सरदर्दी पहले भी थी, मिलिटेंसी आज भी है, पर हाँ जब एक पड़ोस में एक परिवार पढ़ लिख करके एक शांति की ज़िंदगी जिएगा तो उसी के पड़ोस में दूसरा परिवार अगर पढ़ लिख करके आगे नहीं बढ़ेगा तो वो कुछ ना कुछ तो कंपैरिजन करेंगे ही ना। तो कुल मिलाकर के यह है, शुरुआत हमेशा बहुत कम लेवल से होती है, फिर कम लेवल बढ़ता बढ़ता अच्छी चीज़ होगी वो अपने आप एक्सपेंड होती है, ठीक है, और बुरी चीज़ जो है वो ऑटोमेटिकली ख़त्म होती चली जाती है। फ़र्क इतना सा है, पेशेंस और टाइम की ज़रूरत है और एफर्ट्स की ज़रूरत होती है। तो कुल मिलाकर के गवर्नमेंट के द्वारा जो भी देखे थे ना सपने, नॉर्मल लाइफ वहाँ पर लानी है, वो अभी थोड़े दूर का सपना है, पर हाँ ये है कि उस पर काम करना ज़रूरी है, ठीक है ना। तो ये कुल मिलाकर के मुद्दे थे हमारे पास में डिस्कशन के, यहीं डिस्कशन ख़त्म है। Thank you very much.